Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, this is part 2 of video explaining the chapter How Heavy How Light. ये जो Class-4 Maths का चैप्टर है आपका, इसको, इसकी explanation, NCERT explanation and Question Answers हम लोग डिस्कस कर रहे थे। स्टार्टिंग के कुछ topics we have covered in our previous video, जो रिमेनिंग टॉपिक्स हैं वो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सेकेंड पार्ट है इसकी वीडियोज़ का आपका। फर्स्ट आपने देख लिया है, पहले देख लीजिए अगर नहीं देखा है तो, उसके बाद आप इसको देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगा। ओके, लेट्स बिगिन नाउ। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, यहाँ तक हम लोग कर चुके थे। नेक्स्ट टॉपिक था हमारा विच इज़ हेवियर। बताइए कौन ज़्यादा हेवियर है। Which is heavier, 1 kilogram cotton और 1 किलोग्राम आयरन। 1 किलो कॉटन ज़्यादा हैवी है या फिर आयरन, लोहा या फिर रुई। तो इसका आंसर होगा बोथ आर इक्वल, दोनों बराबर है, both are equal. Why? Because दोनों 1 के जी ही है, वेट दोनों का उतना ही है, आप कैरी करेंगे तो आपको उतना ही वेट लगेगा। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, ये पिलो आया इधर से हवा में उड़ता हुआ, फिर इधर से एक वाटरमेलन गया हवा में उड़ता हुआ, और यहाँ से आवाज़ आ रही है चिल्लाने की, ज़रूर किसी को ज़ोर से लगा होगा। ये बच्चा कह रहा है sir she threw a heavy watermelon at me, sir इसने मेरे ऊपर एक हैवी वाटरमेलन फेंका है। तो लड़की कहती है ही threw a 1 K G pillow of cotton, इसने कल मेरे ऊपर एक 1 के जी पिलो मारा था कॉटन का। So I threw a 1 K G watermelon, इसलिए मैंने 1 किलो वाटरमेलन मार दिया। Yesterday you said that 1 K G, okay cotton and 1 K G melon is equal. आपने ही तो कहा था कल कि 1 किलो, अ, मेलन हो या फिर 1 किलो, अ, कॉटन हो, दोनों एक, एक ही बात है। पर आप बताइए कि क्या हुआ होगा, इस बच्चे को ज़्यादा चोट नहीं लगी होगी पिलो से, लेकिन इसको वाटरमेलन से बहुत चोट लगी होगी। तो देखिए इसका रीज़न ये है, अगर आपसे टीचर पूछती है आपकी, दोनों का वेट इक्वल है, लेकिन जो कॉटन होती है उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बहुत दूर होते हैं। कॉटन थोड़ी सी फ्लफी होती है ना, बीच में एयर होती है, तो इसलिए वो अगर बीच में एयर है इसलिए वो थोड़ा हल्का हो जाता है, आपको जो लगता है चोट ज़्यादा नहीं लगी क्योंकि हवा है बीच में। लेकिन जो वाटरमेलन है दैट इज सॉलिड, ये सॉलिड है और वो दूसरा वाला फ्लफी है, उसके बीच में कोई हवा नहीं है, पूरी सॉलिड चीज़ अगर आपको लगती है तो डेफिनेटली आपको ज़्यादा चोट लगेगी। ओके, आप ऊपर से गिरते हैं, धरती पे गिरे तो ज़्यादा चोट होगी, हवा में तैरते रहेंगे तो कम लगेगी, हवा से कहाँ इतना वो होता है, तो क्योंकि उसके बीच में हवा है भरी हुई, कॉटन के बीच में फ्लफी है वो थोड़ी सी, इसलिए उससे कम चोट लगती है। होपफुली क्लियर हो गया होगा आपको। अभी आपको समझाने के लिए इतना ही काफ़ी है, आप जब बड़ी क्लास में जाएंगे तो आप समझ जाएंगे मॉलिक्यूल्स पास होना दूर होना क्या चीज़ें होती है। Next is Dineshan wants shopping. Dineshan went shopping, Dineshan shopping करने जा रहा है। Dineshan went to a shop and brought some, bought some things. Dineshan एक शॉपिंग करने कहीं गया और ये कुछ चीज़ें उसने खरीदी है। हिज यंगर ब्रदर, उसका बड़ा भाई है, uh, cut the end of the bill where the weight were written. उसने बिल का आखिरी पेज यहाँ से काट दिया जिसमें वेट लिखा हुआ था। Guess and write the weight of each things he bought in KG और ग्राम्स। अब आप बताइए उसने केजी में चीज़ें खरीदी होंगी या ग्राम्स में, तो बहुत आसान है। राइस चावल लेने गया होगा तो पाँच ग्राम तो नहीं लाया होगा। पाँच ग्राम में तो मुश्किल से बीस तीस दाने आएँगे, एक बार का भी चावल नहीं बनेगा तो डेफिनेटली फाइव के जी लाया होगा। तो यहाँ पर फटा हुआ जो पार्ट है उसमें के जी होगा। शुगर वन के जी लाया होगा, ग्राम में शुगर नहीं आती है। मस्टर्ड सीड दस किलो मस्टर्ड सीड का वो क्या करेगा, तेल थोड़े ही निकालना है उसको, ग्राम्स। मस्टर्ड सीड एज मसाले यूज़ होते हैं आपके सब्जी में तो वो ग्राम में काफ़ी होते हैं। वीट थ्री के जी लाया होगा, तीन ग्राम वीट में तो थोड़े से एक मुट्ठी वीट आएँगे, that will not be enough खाने के लिए। दाल 500 ग्राम लाया होगा, अगर 500 केजी दाल लाएगा तो इतने दाल का तो दुकान वाले के पास भी नहीं होगी 500 किलो, तो इसलिए यहाँ पर ग्राम आएगा। टी 250 ग्राम्स लाया होगा, टू फिफ्टी के जी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। पेपर 25 ग्राम लाया होगा, 25 किलो पेपर का वो क्या करेगा, मिर्च का, मिर्च की सब्जी या मिर्च थोड़े ही खानी है, मिर्च की रोटी बना के, ठीक है। तो कोई भी चीज़ अगर आपको आती है, क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि इसको आप ग्राम्स में खरीदेंगे, किलोग्राम्स में खरीदेंगे, तो अकॉर्डिंगली आपको आंसर देना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं अब हम। अगला क्वेश्चन है car and tractor. Ritu is weighing her toys. Ritu अपने टॉयज को वे कर रही है, देख रही है वेट कितना है। She wants to know if her tractor is heavier than her car. वो देखती है कि क्या उसका ट्रैक्टर हैवी है उसके कार से। How are you help her to find out quickly. जल्दी से बता दीजिए, उसने दोनों चीज़ें रखी, इधर ट्रैक्टर इधर कार, सॉरी ये कार है ये ट्रैक्टर है। आप देखिए ट्रैक्टर वाला जो पैन है वो नीचे है, जो नीचे की तरफ आता है वो हैवियर होती है, तो हम डेफिनेटली बता सकते हैं ट्रैक्टर जो है that is heavier, वो ज़्यादा हैवियर है। अब ये पूछते हैं if I put two cars will the tractor still be heavier, अगर मैं दो कार रख दूँ क्या ट्रैक्टर फिर भी हैवियर रहेगा कार से? तो I think uh, नहीं, I think तब थोड़ा सा इक्वेट हो जाएगा वेट कार्स का। वैसे ट्रैक्टर हैवियर तो होता है, टायर्स देखिए आप कितने बड़े होते हैं इसके, but two cars I think equate कर देगी कहीं ना कहीं उसको। Okay, guess which is the heaviest, a real car, a bus और अ ट्रैक्टर। बताइए कि इनमें से कौन ज़्यादा हैवियर होगा। एक कार है एक रियल की, असली की, एक बस है और ट्रैक्टर है। तो मुझे जहाँ तक लगता है बस हैवियर होगी, सबसे हैवियर बस है, उसके बाद ट्रैक्टर, उसके बाद कार, क्योंकि बहुत लंबी भी होती है, है ना, तो और काफ़ी सारे उसमें सीट्स होती हैं अंदर। ट्रैक्टर में आप देखिए एक ही सीट होती है, ऑल्दो उसके पहिए काफ़ी भारी होते हैं, बट डेफिनेटली कार ट्रैक्टर से ज़्यादा हैवियर होगी। तो आप यहाँ पर कार, सॉरी बस, माफ़ करना, बस, बस लिखेंगे। Which is the heaviest thing you have seen, आपने आज तक कौन सी सबसे हैवीएस्ट चीज़ देखी है? तो आपने सबसे हैवीएस्ट आज तक जो देखा होगा व्हीकल्स में अगर हम बात करें, I think train देखी होगी। ट्रेन बहुत हैवीएस्ट हो, हैवी होती है अगर पूरी ट्रेन को आप कहीं वे करने लगे तो। ओके, एक एक डब्बा उसका बहुत भारी होता है। Next is elephant's weight. Elephant का वेट देखते हैं कितना होगा। Oh no I can not bear this pain. इसको पेन क्यों हो रहा है, चलिए देखते हैं। Once a king had pain in his stomach. एक बार एक किंग के पेट में दर्द होता है। None of the palace doctor could cure his pain. उसके पेन को कोई भी डॉक्टर जो है उसके पैलेस का, महल का, ठीक नहीं कर पा रहा था। देखिए दर्द से करा रहा है कि बेयर नहीं कर पा रहा, सहन नहीं कर पा रहा है उस पेन को। The king then said, तो किंग उसके बाद कहता है, पेट देखिए कितना भारी हो गया उसका, मोटा हो गया बहुत। Anyone who cures my pain will get a gold equal to the weight of an elephant. जो मेरे पेट के दर्द को ठीक कर देगा मैं उसे एक एलिफेंट के बराबर सोना दूंगा, एक एलिफेंट जितना भारी होता है उतना सोना। On hearing this doctors from all over the country came. ये सुन के पूरे देश से डॉक्टर आए, but only doctor Vedika could cure him, लेकिन सिर्फ डॉक्टर वेदिका उसको ठीक कर पाई। ये देखिए ये आती हैं doctor Vedika. So, uh, okay, oh great, my pain has done, बहुत अच्छा, मेरा पेन अब ठीक है, thank you doctor Vedika. Sir can I get my reward now, क्या मुझे अब अपना रिवॉर्ड मिल सकता है जो उसने एक एलिफेंट के बराबर किया था? Okay, first find the weight of an elephant, then I will give you that much gold. पहले एक एलिफेंट का वेट पता करो, अ, इसलिए उसके बाद मुझे बताना कि कितना वो गोल्ड तुम्हें देना है। तो ये ट्रिक खेली कि नए एलिफेंट का वेट पता कर पाएगी ना, मुझे पैसे देने पड़ेंगे। But the greedy king didn't want to give her the gold, so he thought of a trick. लेकिन वो गोल्ड नहीं देना चाहता था, इसलिए उसने ट्रिक खेली ये वाली कि एलिफेंट, उसको लगा कि एलिफेंट का वेट कैसे पता करेंगे, एलिफेंट को थोड़े किसी तराजू में नापेंगे कोई, तो वो बता नहीं पाएगी और मैं उसको दूंगा नहीं। Vedika was unhappy when she reached home. वो घर पहुंचते तो बहुत दुखी होती है, इतनी दूर गई, उसको ठीक किया, दवाइयाँ लगाई और अब क्या हो रहा है, वो दे भी नहीं रहा reward. She told her daughter the whole story. वो अपनी डॉटर को ये पूरी कहानी बताती है। How can I, uh, weigh an elephant, elephant को मैं कैसे वे करूँ? Where will I get such a big balance, इतना बड़ा बैलेंस मुझे कहाँ से मिलेगा, इतनी बड़ी वो बनानी पड़ेगी तराजू। Don't worry माँ, I have an idea. Tell the king to arrange an elephant and a big boat. Uh, उसको बोलो किंग को एक बड़ी सी बोट, नाव बना दे और एक एलिफेंट अरेंज कर दे। Next morning doctor Vedika invited the king near a river. उसके बाद वो किंग को एक रिवर के पास इन्वाइट करती है। The king came with an elephant and a big boat. ठीक है, वो बोट और एक एलिफेंट को ले आता है। I think she is a fool. तो किंग सोच रहा है देखिए ये तो बेवकूफ़ है, how will she weigh an elephant with a boat, boat से कैसे वे करेगी, वे करने के लिए तो वो चाहिए तराजू, बोट मंगाई है इसने। Vedika's daughter went into the river. Vedika की डॉटर जो है वो रिवर में जाती है। She marked on the boat how much it sank in the river. Okay, हाथी को ऊपर बैठाने, सॉरी, पहले वो देखती है जाके जब बोट है पानी में कि कितनी वो सैंक हुई है, कितनी वो गहराई तक, अ, डूबी है जो नाव है, अ, उसको वहाँ पर मार्क लगा देती है, एक निशान लगा देती है ऐसे यहाँ पर। उसके बाद then she ask them to bring the elephant into the boat. फिर वो कहती है चलिए एलिफेंट को बैठाइए बोट में। The boat sank deeper, obviously जब कोई भारी चीज़ आती है तो थोड़ा और सैंक होती है और डूबती है। So she mark the new water level on the boat. फिर वो नया वाटर लेवल लगा देती है बोट के ऊपर कि अब मान लीजिए बोट यहाँ तक डूब गई एलिफेंट के बैठने के बाद, देखिए काफ़ी डूब गई है। उसके बाद फिर उसने यहाँ पर ये एक मार्क लगा दिया। Now imagine what happen next and complete the story. सोचिए कि इसके बाद क्या हुआ होगा।
उसके बाद देखिए क्या हुआ होगा, फिर वो एलिफेंट को उतारती है और उनको कहती है कि ये बोट है मान लीजिए, इसमें वेट डालते रहो जब तक कि ये यहाँ तक ना डूब जाए, जहाँ तक एलिफेंट के बैठने पर डूबी थी। आप समझ रहे हैं क्या हुआ, लोगों ने डाला ट्वेंटी के जी, हंड्रेड के जी, वन फिफ्टी के जी, सेवेंटी के जी, टेन के जी, डालते गए डालते गए डालते गए, बोट डूबती गई डूबती गई, जब यहाँ तक पहुँच गया तो फिर उसने उसके अंदर जो वेट्स थे उनको काउंट किया होगा और बता दिया होगा एलिफेंट का वेट कितना है। ठीक है, सो उसके बाद किंग के पास कुछ बचा ही नहीं होगा ऑल्टरनेटिव, उसको उनको उतने पैसे, उतने गोल्ड कॉइन्स, उस वेट के बराबर गोल्ड कॉइन्स देने पड़े होंगे। नेक्स्ट टॉपिक है आपका how much the chair weighs. बताइए कि चेयर का वेट कितना होगा। Anamika wants to weigh this chair using weighing machine. Anamika इस वेइंग मशीन को यूज करके इस चेयर को वे करना चाहती है। Can you suggest a way for doing this? अब देखिए उसने कितना दिमाग लगाया था डॉक्टर वैदिका की डॉटर ने कि उसने एक एलिफेंट को वे कर दिया। अब आपको थोड़ा सा दिमाग लगाइए, कुर्सी तो डेफिनेटली इसके ऊपर नहीं रखी जा सकती, आप रखेंगे एक पैर यहाँ आएगा, यहाँ यहाँ, जो चारों पैर होते हैं इसके फोर लेग्स। तो किस तरीके से आप वे करेंगे, तो देखिए एक तरीका हो सकता है, मैं जो आपको सजेस्ट कर रही हूँ, हो सकता है आप कोई डिफरेंट तरीका भी सजेस्ट कर दे। एक बड़ा सा वुडन का प्लैंक ले लीजिए, लकड़ी का फट्टा ले लीजिए बड़ा सा, उसको इसके ऊपर रख दीजिए आपकी वेइंग मशीन के ऊपर। उसके बाद उसके ऊपर आप चेयर रख दीजिए, चेयर के चारों वो आ जाए ताकि जिससे, है ना। उसके बाद मान लीजिए फिर यहाँ पर नोट करिए कितना आया है, सपोज करिए कि यहाँ पर आया है आपका 25 केजी लिखा हुआ। फिर चेयर को उतार दीजिए, फिर खाली प्लैंक को रखिए, खाली प्लैंक को रख के यहाँ पर फिर देखिए कितना वे आया है, मान लीजिए फिर लिखा हुआ आया 5 केजी। तो कहने का मतलब है आपका वुडन प्लैंक 5 किलो का है और चेयर के साथ 25 किलो का है, तो यानी कि चेयर का वेट कितना है, चेयर का वेट है 20 केजी। समझे आप? तो ये एक तरीका हो सकता है जिससे कि आप वे कर सकते हैं चेयर को वेइंग मशीन के ऊपर। आगे आते हैं ब्रोकन स्टोन्स, टूटे हुए पत्थर। अब्दू सेल्स फायरवुड, अब्दू जो है वो लकड़ी के फायरवुड्स बेचता है, लकड़ियाँ बेचता है आग जला जिससे जला सके लोग। There was a stone in his shop which weigh thirteen K G. एक स्टोन है, ये देखिए पत्थर, जिसका वेट है थर्टीन के जी। He used it to weigh firewood, इससे वो लकड़ियाँ नापता है। One day the stone fell down and broken into three pieces. एक दिन वो टूट जाता है और तीन पीस में बढ़ जाता है। Which weigh two K G, five K G and six K G. इस तरीके से पाँच किलो का, ये छः किलो का, ये छोटा वाला दो किलो का टूटने के बाद। But Abdu was very smart, he use those three pieces to weight firewood of all weights from one to nine. Abdu बहुत स्मार्ट था, वन टू नाइन सभी वेट्स वो अब उससे मेजर कर सकता है। देखिए कैसे, अब थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। अगर उसको वन के जी कोई कहता है मुझे एक किलो लकड़ी दे दो, तो वो क्या करता है, छः किलो वाला इधर रखता है, पाँच किलो वाला इधर रखता है। अब इधर एक किलो की कमी है, फिर इधर लकड़ियाँ रखता है, जब दोनों बराबर हो जाते हैं तो मतलब लकड़ियों का वेट एक किलो हो गया। समझ रहे हैं आप? इधर सिक्स और फाइव के रखे हुए हैं, अब इधर प्लस वन के जी वुड रख करनी पड़ेगी ना सिक्स इक्वल करने के लिए, तो यानी कि वन के जी वुड वो ऐसे नापता है।
अब आप बताइए कि अगर उसको टू के फोर के जी फायरवुड नापनी है, this question is important, थोड़ा सा माइंड वाला क्वेश्चन भी है। अब अगर उसको फोर के जी फायरवुड नापनी है तो वो कैसे नापेगा? देखिए सिक्स और टू है ना उसके पास, इधर सिक्स के जी रखेगा, इधर टू के जी का वेट रखेगा। अब इधर कितना कम है, इधर फोर के जी के जी कम है, तो फोर के जी फायरवुड उसको रखनी पड़ेगी। इधर ऐसे रखेगा, टू के जी का पत्थर स्टोन, चार के जी फायरवुड, इधर सिक्स के जी का स्टोन, तो चार किलो फायरवुड हो जाएगी। उसके बाद वो उसको लकड़ियों को दे देगा। नेक्स्ट आप बताइए अगर उसको थ्री के जी मेजर करना है, this is interesting. Three K G के लिए फाइव और टू का रख दीजिए आप, इधर फाइव के जी रखिए, फाइव के जी, टू के जी, जो उधर बचेगा इधर बैलेंसिंग में थ्री के जी वुड आ जाएगी। ओके, तीन किलो लकड़ी। आगे आते हैं सेवन के जी अगर उसको करना है तो सेवन के जी के लिए फाइव और टू को वो प्लस कर सकता है। पाँच किलो टू के जी वाला एक तरफ रखिए, एक सेकेंड, इधर फाइव के जी का पत्थर रखिए, टू के जी वाला पत्थर रखिए, सेवन के जी हो गया, इधर लकड़ी रख दीजिए वुड, इधर सेवन के जी वुड हो जाएगी लकड़ियाँ। ओके, तो इस तरीके से वो कोई भी वेट मेजर कर सकता है। Post office, have you ever been to a post office? क्या आप अब कभी पोस्ट ऑफिस गए हैं? गए हैं तो आप यस लिखेंगे, नहीं गए तो आप नो लिखेंगे। What different things do people do go there for? बताइए कि लोग किस लिए पोस्ट ऑफिस जाते हैं। लोग पोस्ट ऑफिस क्यों जाएंगे? पोस्ट uh, करने के, लेटर पोस्ट करने के लिए, मनी ऑर्डर भेजने के लिए, पोस्ट कार्ड या एनवलप खरीदने के लिए, है ना। To send letters, to post letters, letters post करने के लिए, या फिर टू सेंड मनी ऑर्डर, किसी को पैसे आपको कहीं दूर भेजने हैं, मनी ऑर्डर भेजना है उसके लिए। वैसे तो आजकल नेट बैंकिंग आ गई है, वहीं से ट्रांसफ़र हो जाते हैं। To purchase post card, post card खरीदना है आपको लिखने के लिए, या फिर आपको अगर स्टैम्प खरीदनी है या फिर एनवलप खरीदना है, उन सब चीज़ों के लिए लोग पोस्ट ऑफिस जाते हैं। How much does a post card cost? अगर आप कभी गए हैं तो आपको बताना है पोस्ट कार्ड कितने का है। आप जाएंगे तो I think one rupees का हो सकता है, या फिर हो सकता है फिफ्टी पैसे का भी हो। ओके, तो ये आप जाके देख लेंगे। How much does an island letter cost? Island letter थोड़ा सा महंगा होता है, I think तीन रुपये का, साढ़े तीन या ढाई रुपये का इतने का आता है, टू पॉइंट फाइव रुपीज़ है मान लीजिए। वैसे मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, आप जाके पता करके आएंगे। लेकिन ये थोड़ा सा अच्छा, नीचे आपको दिया हुआ है, देखिए पोस्टल रेट्स क्या है। सिंगल पोस्ट कार्ड अगर आप लेते हैं, पोस्ट कार्ड ऐसा होता है इसके ऊपर एड्रेस लिखा होता है, आपको यहाँ पे मैसेज लिखना होता है और आपको ऐसे ही भेजना होता है स्टैंप लगा के, वो है ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो का। प्रिंटेड पोस्ट कार्ड जिसके ऊपर प्रिंट हो, हैप्पी दिवाली कुछ ऐसा, या फिर न्यू ईयर पे भेज रहे हैं हैप्पी न्यू ईयर समथिंग, वो छः रुपये का है। आइलैंड लेटर ढाई रुपये का है, टू पॉइंट फाइव। लेटर जिसका वेट ट्वेंटी ग्राम से कम होता है, आप लेटर के अंदर पैसे भेज रहे हैं, कुछ भेज रहे हैं, उसका वे किया जाता है, उसको ना, वो उसको आ, क्या बोलते हैं, माप नापा जाता है कि उसका वेट कितना है। अगर वो बीस ग्राम से कम है तो फिर पाँच रुपये लगते हैं और हर बीस ग्राम के लिए उसके बाद दो रुपये लगते हैं। पार्सल का वेट अगर आपका पचास ग्राम है तो पाँच रुपये लगेंगे, उसके बाद हर पचास ग्राम पे आपके तीन रुपये लगेंगे। जैसे कि मान लीजिए सौ ग्राम वेट है तो पहले पचास के पाँच और बाकी, पहले पचास के पाँच रुपये और बाकी पचास के तीन रुपये, यानी कि आपको आठ रुपये देने पड़ेंगे। समझ गए क्या रेट्स हैं? अब क्वेश्चंस देखिए क्या है। Look at the postal rate in the chart और अब आप बताइए how much will you have to pay for a stamp on a letter weighing fifty grams. पचास ग्राम का लेटर है आपका, आप बताइए कितने रुपए देंगे। लेटर का देखिए पचास ग्राम में क्या होता है, ट्वेंटी ग्राम्स तक आप फाइव रुपीज़ देते हैं, एक सेकेंड, और उसके बाद एडिशनल के लिए आप टू रुपीज़ देते हैं। तो पहले ट्वेंटी ग्राम्स के लिए, सॉरी एक सेकेंड, ट्वेंटी ग्राम्स के लिए आपने कितने दिए, फाइव। ये क्वेश्चन मैं थोड़ा सा इसमें कराऊंगी, एक सेकेंड रुक जाइए, यहाँ पे करते हैं। Four twenty grams, twenty grams के लिए आपने दिए फाइव रुपीज़, फिफ्टी ग्राम है याद रखना। फिर next four twenty grams, next twenty grams के लिए आप देंगे टू रुपीज़। अब ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी हो गया, दस ग्राम का लेटर अभी भी बचा है क्योंकि फिफ्टी था टोटल। अब ध्यान रखना दस ग्राम का ये नहीं कहेंगे आप अब हमसे वन रुपये ले लो, वो टू रुपीज़ ही लेगा। जितना भी ज़्यादा होगा ट्वेंटी से दो रुपये फिर दिए तो आपके पास से कितने गए, five six seven eight nine, तो टोटल कितना हो गया, the answer will be nine grams. अगर आपका कार्ड ट्वेंटी वन ग्राम्स का होता है तो पहले ट्वेंटी के लिए पाँच रुपये लगेंगे और अगले वन ग्राम के लिए आपको दो रुपये ही देने पड़ेंगे एडिशनल ट्वेंटी तक, नेक्स्ट ट्वेंटी तक। ठीक है, समझ गए। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Akash wants to send a parcel of math magic text book to his friend Rani in Chennai. Rani Chennai में रहती है, वो उसको मैथ मैजिक की बुक भेजना चाह रहा है, हो सकता है वहाँ पर ना मिलती हो। बुक का वेट है टू हंड्रेड ग्राम्स। आप चार्ट दे के बताइए कितने रुपए लगेंगे उसके। तो देखिए पार्सल का वेट क्या है, पहले पचास के लिए पाँच रुपये, बाकी के पचास के लिए तीन। तो देखिए टू हंड्रेड कैसे भेजेगा वो। आप आंसर लिखेंगे फोर फर्स्ट फिफ्टी, पहले पचास ग्राम के लिए कितने रुपए, पाँच रुपये। अब फिफ्टी हुआ है, अभी टू हंड्रेड ग्राम्स की बुक है। नेक्स्ट फिफ्टी के लिए अब हर पहले पचास के लिए पाँच लगते हैं, उसके बाद हर फिफ्टी के लिए तीन लगते हैं। हंड्रेड ग्राम्स हो गया ना ये। उसके बाद फिर से फिफ्टी ग्राम्स के लिए तीन रुपये दिए आपने, वन फिफ्टी ग्राम्स तक हो गया। फिर फिफ्टी ग्राम्स, तो ये कितना हो गया, three. Fifty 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 fifty, two hundred grams हो गया। टू हंड्रेड ग्राम्स की आपकी बुक थी और टोटल कितना अमाउंट हुआ, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, यानी कि फोर्टीन रुपीज़ टोटल लगेंगे आपके उनको, आ, उसको मैथ मैजिक की बुक भेजने के लिए, अगर भेजना चाहते हैं आप। ओके, सो अभी इतना ही करते हैं क्योंकि सेवनटीन मिनट्स की वीडियो हो गई है। होपफुली जो चीज़ें आपको बताई आपको समझ में आई होगी। Rest of the topic we will do in last video. So thank you so much students and wait for next video to come.